राल गादेवाद अकिलेश जी अकिलेश जी प्रियमका कॉंग्रेस पार्टी के अजिन राएं जी हमारे सब सीनियर नेता समाजवादी पार्टी के सीनियर नेता हमारे कार्यकरता समाजवादी पार्टी के कार्यकरता आप सब कमें यहाँ दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ एक साल हुए हमने भारत जोड़ो यात्रा गन्या कुमारी से कश्मीर तक 4000 किलोमितर चली समुतर के कट से हम शुरू हुए हिमालाय की बर्फों तक हमारे यात्रा गई और यात्रा के अंदर से एक नारा आया एक व्यक्ति आया दोड़ता हुआ कैसे यह भीड है उस भीड में से व्यक्ति आया दोड़ता हुआ मेरे सामने कड़ाओ कैसे कहता है राहूल जी मैं जानता हूँ आप क्या कर रहे हो मैंने पूछा बहिया बताओ मैं क्या कर रहा हूँ कहता है राहूल जी आप नफरत के बासार में महबत की दुकान गोड़े निकरे हूँ और यही हम अब मिलकर अधिनेश जी प्रियंका जी इंडिया कट बंदन हमारा सबसे पहला और सबसे जरूरी काम जो हिंदुस्तान में नफरत पहलाई गई है जो भाई को भाई से लड़ाया गया है और भाई को ड़राया गया है इसके किलाव हमें खड़ा होना है मिलके खड़ा होना है और यह देश जो है यह नफरत का नहीं है यह महबत का देश है महबत का देश है यह नफरत का देश है महबत का देश है ना तो पहली लड़ाई नफरत को खतम करने की लड़ाई है मैं आपसे पूछता हूँ नफरत को नफरत से काटा जाता है नहीं नफरत को सिर्फ महपत काट सकती है सहीबाथ नफरत को किस चीज़ से काटा जाता है सुना नी मैंने ये महपत से काटा जाता है और आम इनकी नफरत को महपत से मिटाएंगे अब यात्रा पे जब मैं चल रहा था लोगों ने मुझे कहा कि राउल जी आप 4000 किलोमिटर चल रहे हो मैं उनसे पूछता था भईया आप मुझे बताओ इस नफरत का कारण क्या है मुझे कहते थे राउल जी इस नफरत का सबसे बड़ा कारण है कि हिंदुस्तान में अन्याई फैल रहा है गरीबों को अन्याई किसानों के गिलाप अन्याई मद्दूरों के गिलाप अन्याई महिलाओं के गिलाप अन्याई अगर आप गरीब हो आपके साथ चौपिस गंटा इस देश में अन्याई होगा तो नफरत का कारण अन्याए है और इसलिए हमने भारा चोड़ो यात्रा में अन्याए शब्ट जोड़ दिया है अब यहां भीर से मैं पूछना जाता हूँ इस देश में पिछले वर के कितने लोग है 50% इस देश में दलित वर के कितने लोग है 15% इस देश में माइनॉरिटी सारी की सारी मिला दो मुसल्मान, सी, किसाई कितने है जैन, कितने है 15% 50% और 15% कितना हुआ 62% और 15% कितना हुआ उसमें 8% आदिवादी जोड़ दो कितना हुआ कितना हुआ 80% इस दोस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो उनके मालिकों की लिस्ट निकालो और आपको दिखेगा कि 88% में से एक मालिक नहीं है आपका आप फिर मीडिया के बड़े-बड़े पत्रकारों की लिस्ट निकालो 88% सा एक वहाँ पे नहीं मिलेगा प्राइवेट हस्पतालों की लिस्ट निकालो वाँ नहीं मिलेगा प्राइवेट कॉलेज उनिवर्सिटी की लिस्ट निकालो वाँ नहीं मिलेगा तो आप लोग हो बहाँ आपके लोग है का मैं बताता हूँ आपके लोग मंद्रेगा की लिस्ट में होंगे आपके लोग कांट्राइक लेबर के लिस्ट पे होंगे आपके लोग मज़़ूरी करते हैं यही हमें बदलना है यही नयाय समाजिक नयाय का मतलब है भाई और मैंनों हिंदुस्तान के बज़ेट को 90 लोग बाठते हैं सबसे बड़े आये सबसर मैंने की लिस्ट निकाली 90 में से 3 पिछड़े वर्के है 3 दलित वर्के है 1 आदिवासी वर्का है और अगर 100 लुपे बज़ेट में खर्च होता है तो आप सब लोग मिला कर 6-7 परसेंट बज़ेट की भाविदारी रखते हो तो सच्चा ही है कि हिंदुस्तान में लंबे लंबे बाशन चलते हैं अगर जो गड़े लोग हैं पिछड़े लोग हैं धले थे माइनॉरिटी के लोग हैं आदिवासी लोग हैं उनकी इस देश में भागिदारी है ही नहीं और यही इंडिया गड़बंदन का लक्ष है हम समाजिक नियाए के लिए लड़ रहे हैं आर्थिक नियाए के लिए लड़ रहे हैं किसानों के लिए लड़ रहे हैं किसानों को सिर्फ एक चीज़ चाहिए उन्होंने कहा है कि हमें लीगल MSP दे दीजिए पार्टी ने कहा है जैसे ही हमारी सरकार आई हिंदुस किसानों को हम लीगल MSP दिलवा देंगे एक मिनट नहीं लगेगा तो यह नियार की लवाई है महुपत की दुकान खुलनी है और मैं अकिलेशी को समाजवादी पार्टी के सब सारे करताओं को अब आप मिलके लगे है और यहां हमारी जीगोगी आने जए हैं नमस्कार